Hello everyone, welcome to your YouTube channel science foundation. तो दोस्तों, सबसे पहले तो आपको मकर संक्रांति की बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको एंड आपके पूरे परिवार को। अब बात करेंगे वीडियो के बारे में, तो मैं बता दूं आज की जो वीडियो आपकी होने वाली है वो है BSc part first year zoology first paper, जो कि सभी को पता होगा Diversity of Animals, उसी के आज कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अर्थात लघुत्तरात्मक एवं अति लघुत्तरात्मक दोनों क्वेश्चन हम साथ लेकर आए हैं एंड इनका आंसर भी वीडियो में आपको हाथों हाथ क्लियर करवा देंगे। तो इसलिए आप वीडियो में एक अच्छी तरह से पेजेंस बनाकर देखिएगा एंड वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि आपकी क्वेश्चन वो अच्छी तरह से समझ में आ जाए। यदि फिर भी आपको वीडियो में किसी भी प्रकार का कोई भी समस्या होती है या एनी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछेगा एंड चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। सम्मिति क्या है? अरीय समिति वाले दो संघों के नाम लिखे। अर्थात सबसे पहले तो सम्मिति क्या है इसकी डेफिनेशन लिखनी है, उसके बाद में अरीय समिति वाले दो संघों का नाम लिखना है। तो फर्स्ट मैं बता दूं आपको, सम्मिति से तात्पर्य है कि शरीर के विभिन्न भागों की व्यवस्था की ज्यामितीय अभिकल्पना, अर्थात शरीर के विभिन्न भागों की व्यवस्था की ज्यामितीय अभिकल्पना क्या कहलाती है? सम्मिति कहलाती है। अब अरीय समिति वाले दो संघों के नाम मैं आपको बता दूं, नाइडीरिया एवं इकाइनोडर्मेटा संघ के जो सदस्य होते हैं उनमें अरीय समिति पाई जाती है। यह एक तरीका से मैं अपनी भाषा में बता दूं, समिति कोई भी जीव को यदि आप दो भागों में बांटते हैं तो इसको आप समिति बोल सकते हो। तो इसमें पूछा है अरीय समिति वाले दो संघों के नाम लिखे, तो फर्स्ट हो गया नाइडेरिया और सेकंड हो गया इकाइनोडर्मेटा। क्वेश्चन नंबर दो देखिए, कोर्डेटा संघ के तीन महत्वपूर्ण लक्षण लिखे। आपने संघ पढ़ा होगा, पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा, इकाइनोडर्मेटा, वो जो भी संघ है उसमें से एक संघ है कोर्डेटा। इसके तीन महत्वपूर्ण लक्षण आपसे पूछे तो सबसे पहले तो आप याद रखना है कोर्डेटा से नोटोकॉर्डा, नोटोकॉर्ड, सेकंड है छिद्रयुक्त ग्रसनी और थर्ड है पृष्ठ सतह पर नासाकार रज्जु। अगला क्वेश्चन देखिए, देह गुहा को परिभाषित कीजिए तथा इसके प्रकारों का नाम लिखिए। वह गुहा जो देह भित्ति एवं हारनाल के बीच में पाई जाती है एवं जो मेसोडर्म द्वारा आस्तरित होती है उसे आप क्या बोल सकते हो? देह गुहा कहलाती है। अब बात करें देह गुहा के प्रकार के बारे में तो इसके चार प्रकार है। फर्स्ट देखिए रेडिएटा, एसिलोमेटा, सूडोसिलोमेटा और फोर है सिलोमेटा। तो इसके साथ अगला क्वेश्चन देखिए, प्रोटोस्टोमिया एवं ड्यूटेरोस्टोमिया में अंतर स्पष्ट कीजिए। अर्थात जो प्रोटोस्टोमिया एवं ड्यूटेरोस्टोमिया में कौन कौन से प्राणी आते हैं इसके बारे में आपको अंतर स्पष्ट करना है। तो इसका आंसर देखिए, जिन जंतुओं में कोरक रंध्र से वयस्क का मुख बनता है उन्हें क्या बोलते हैं? प्रोटोस्टोमिया। उदाहरण के लिए प्लेटीहेल्मिन्थीस के जीव ले सकते हो आप। एंड जिन जंतुओं में कोरक रंध्र वयस्क से गुदा बनता है तथा मुख आंत्र के एक दूसरे सिर पर बनता है उन्हें ड्यूटेरोस्टोमिया कहलाती है। उदाहरण के लिए इकाइनोडर्मेटा एवं कॉर्डेटा इसके उदाहरण है। अगला क्वेश्चन देखिए, वर्गीकरण को पंच जगत अवधारणा का प्रतिपादन किसने किया? तो इसका राइट आंसर हो गया आर एच विटेकर ने जीवों को कितने जगतों में बांटा? पांच जगत में प्रतिपादन किया था, इनका पांच जगतों में वर्गीकरण किया था। अगला क्वेश्चन देखिए, हाइड्रा के वर्गीकरण को बताइए। आप सभी को पता है हाइड्रा एक जीव है और इसका वर्गीकरण के बारे में आपको बताना है। तो फर्स्ट देखिए, इसका संघ हो गया स्लेंड्रेटा, वर्ग हो गया इसका हाइड्रोजोआ एवं गण हो गया इसका हाइड्राइडा और वंश हो गया इसका हाइड्रा। तो अगला क्वेश्चन देखिए जी, संघ मोलस्का को कितने वर्गों में बांटा गया, उनके नाम लिखिए। जो संघ मोलस्का है उसको कितने वर्गों में बांटा गया है उनका आपको नाम लिखना है। तो मैं बता दूं, संघ मोलस्का को सात वर्गों में बांटा गया है। तो अपन एक एक के नाम देखते हैं। फर्स्ट है एप्लेकोपोरा, फर्स्ट हो गया एप्लेकोपोरा। एंड सेकंड देखिए, सेकंड है मोनोप्लेकोपोरा, थर्ड देखिए पॉलीप्लेकोफोरा, फोर है गैस्ट्रोपोडा, फाइव है स्किपेपोडा और सिक्स हो गया लेमिलियोब्रेकिया और सेवन हो गया सिपेलोपोडा। तो ये इसके सात वर्गों के नाम हो गए। अगला क्वेश्चन देखिए, रोगजनक प्रोटोजोआ के कोई दो उदाहरण दीजिए। रोगजनक प्रोटोजोआ के कोई दो एग्जाम्पल पूछा आपसे, काफ़ी ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप वीडियो को देख कर ही पूरे क्वेश्चनों को हाथों हाथ क्लियर कर सकते हो, तो इसलिए आप वीडियो को पेजेंस बनाकर देखिएगा क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है 2022 के एग्जाम के लिए, इसलिए आप वीडियो को अच्छी तरह से देखिएगा। एंड वीडियो में फिर भी आपको किसी भी प्रकार की कोई भी परेशानी होती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछेगा, क्योंकि कमेंट बॉक्स में कमेंट करने पर आपके प्रत्येक क्वेश्चन का जवाब दिया जाएगा। तो एच देखिए, रोगजनक प्रोटोजोआ के कोई दो उदाहरण दीजिए। इसका दो उदाहरण हो गया जियार्डिया एवं ट्राइकोमोनास। अगला क्वेश्चन देखिए, रेड डाटा बुक क्या है? तो इसका आंसर देखिए, दुनिया की प्राकृतिक संरक्षण संस्था अंतर्राष्ट्रीय आईयूसीएन द्वारा एक विशेष प्रकार की लाल किताब का प्रकाशन किया, जिसमें दुनिया के सभी प्रकार के जीवों की जानकारी है तथा लुप्त हो रही जीवों की प्रजातियों तथा उनके कारणों का उल्लेख भी है। वो ये सब मतलब ये सब मैटर है वो रेड डाटा पुस्तक के अंतर्गत रिकॉर्ड किया जाता है। तो काफ़ी बार पूछा जा चुका है यह क्वेश्चन भी, काफ़ी बार रिपीट होता है एग्जाम में, तो आप इसको अच्छी तरह से क्लियर कीजिएगा।
तो इसके साथ आपके जो लघुत्तरात्मक क्वेश्चन है वो समाप्त हो गए। अब आ गए अति लघुत्तरात्मक क्वेश्चन। तो इसमें देखिए फर्स्ट, नेरिज में गमन अंग क्या होता है? आप सभी को पता है नेरिज एक जीव है, इसमें गमन अंग क्या होता है, अर्थात ये किसके द्वारा गति करता है, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा है। तो इसका राइट आंसर हो गया पार्श्व पाद के द्वारा नेरिज गमन करता है। अगला क्वेश्चन देखिए, ध्रुव स्थैतिक कंकाल क्या होता है? ध्रुव स्थैतिक कंकाल क्या होता है? जब तरल पदार्थ कंकाल का कार्य करता है तो इसे ही क्या बोलते हैं आप? ध्रुव स्थैतिक कंकाल कहलाता है। तो ये क्वेश्चन भी आपका कंप्लीट हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, जीव ध्रुवीय भ्रमण क्या है? पैरामीशियम में खाद्यदानी जीव ध्रुव में एक निश्चित पथ में परिभ्रमण करती है, जिसे जीव ध्रुवीय गति या स्लाइकोसिस कहलाती है। फिर से देखिएगा इस क्वेश्चन को, जीव ध्रुवीय भ्रमण क्या है? पैरामीशियम में खाद्यदानी जीव ध्रुव में एक निश्चित पथ पर परिभ्रमण करती है, जिसे जीव ध्रुवीय गति कहलाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, नेरिज में गमन अंग क्या होता है? फिर से यही क्वेश्चन रिपीट हो गया, तो इसको आपको अच्छी तरह से क्लियर करना है। नेरिज में गमन अंग है जो पार्श्वपाद होता है। ध्रुव स्थैतिक कंकाल का कार्य क्या होता है? ध्रुव स्थैतिक कंकाल क्या होता है? तो इसका आंसर पहले भी बता चुका हूं मैं, फिर भी एक बार वापस से देख लीजिएगा, अच्छी तरह से क्लियर हो जाएगा आपका। जब तरल पदार्थ कंकाल का कार्य करता है तो इसे ध्रुव स्थैतिक कंकाल कहलाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, स्वपोषी पोषण को परिभाषित कीजिए। यह क्वेश्चन तो दोस्तों आप काफ़ी बार पढ़ चुके होंगे और मेरे हिसाब से लगभग टेंथ क्लास से आपको यह क्वेश्चन पढ़ने को मिल रहा है कि स्वपोषी पोषण को परिभाषित कीजिए। तो इसका आंसर देखिए, वे प्राणी जो अपने उपयोग के लिए कार्बनिक पदार्थों का स्वयं संश्लेषण करते हैं वे स्वपोषी प्राणी कहलाते हैं तथा इस तरह का पोषण स्वपोषी पोषण कहलाता है। अर्थात इसमें प्राणी होता है जो अपना जो भोजन का निर्माण है वो स्वयं ही करता है, अर्थात दूसरों पर निर्भर नहीं करता, और इस प्रकार का जो पोषण है उसे ही स्वपोषी पोषण कहलाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, रेप्टोरियल अनशन क्या है? जब अनशन विधि मांसाहारी व शिकारी प्रकृति की हो तो उसे रेप्टोरियल अनशन कहते हैं। फिर से देखिएगा क्वेश्चन पर गौर कीजिएगा, रेप्टोरियल अनशन क्या है? जब अनशन विधि मांसाहारी एवं शिकारी प्रकृति दोनों ही प्रकार की हो तो इसे रेप्टोरियल अनशन कहते हैं। तो दोस्तों दोस्तों आज की जो अपनी क्लासेज है वो कंप्लीट हो गई। उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।